नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम लक्ष्मीकांत है और आज हम इस वीडियो में देखेंगे ई एम साइनर कैसे डाउनलोड करें। अगर आप इनकम टैक्स के साइट के ऊपर डिजिटल सिग्नेचर रजिस्टर करना चाहते हैं तो आपके पीसी या Laptop में पहले आपको ई एम साइनर इंस्टॉल करना होता है। तो आपको क्या करना है, इनकम टैक्स के साइट के ऊपर आना है और वहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आने के बाद देखिए यहाँ पे एक लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है डीएससी मैनेजमेंट यूटिलिटी, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो दिख रहा है ना यूटिलिटी ई एम ब्रिज, इसको हमें डाउनलोड करना है। ठीक है, इसको कुछ लोग ई एम साइनर भी बोल देते हैं और कुछ ई एम ब्रिज भी बोल देते हैं, तो आपकी जो मर्जी है वो उस नाम से बुला सकते हैं इसको। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे इसको। ठीक है, एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसके ऊपर, इस सॉफ्टवेयर के ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद ये परमिशन मांगेगा, आपको यस करना है। यस करने के बाद ये नेक्स्ट करना है आपको यहाँ पे, फिर यस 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 और इंस्टॉल करके आपको आगे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद ये अपडेट पूछेगा, अपडेट करने के लिए, तो हमें अपडेट करना है इसको। ठीक है, ये फिनिश हो गया। फिनिश होने के बाद इसको क्लोज करेंगे और देखिए यहाँ पे डेस्कटॉप में देखिए यहाँ पे ये जो दिखाई दे रहा है ना ये आइकॉन, ये ई एम ब्रिज का, यहाँ पे आपको डबल क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे रिफ़्रेश करना है आपको। रिफ़्रेश करने के बाद अगर ये रनिंग ऑप्शन अगर यहाँ पे आया तो समझ लेना ये काम कर रहा है। अगर यहाँ पे स्टॉप्ड ऑप्शन आया तो ये काम नहीं करना है। अगर तो स्टॉप्ड दिखाई दे रहा है तो उसको रनिंग में कैसे कन्वर्ट करना है, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं। और ये रजिस्टर कैसे करते हैं डिजिटल सिग्नेचर, वो भी हम आगे अभी दो मिनट में देखेंगे। ठीक है, ये सारा होने के बाद आपके Laptop में एक जावा सॉफ्टवेयर भी होना चाहिए। अगर जावा सॉफ्टवेयर नहीं है तो हो सकता है आपको दिक्कत आएगी डिजिटल सिग्नेचर रजिस्टर करने में। तो देखेंगे अगले अभी नेक्स्ट स्टेप में कि डिजिटल सिग्नेचर इस वेबसाइट के ऊपर कैसे रजिस्टर करते हैं।